नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ SST सामाजिक विज्ञान की और डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ SST सामाजिक विज्ञान के सेकंड टर्म के एक और Sample Question Paper को। टोटल हम फाइव Sample Question Paper आपके लिए लेकर के आएंगे और ये हमारा सेकंड Sample Question Paper है। इससे पहले फर्स्ट जो Sample Question Paper था वो हमने काफ़ी डिटेल में, बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस किया था। टोटल वन आवर टेन मिनट्स के आसपास, यानी कि एक घंटे दस मिनट के आसपास का वो वीडियो है, जिसमें हमने स्ट्रेटजी भी डिस्कस किया कि आपको क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कौन सी यूनिट, कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा जिसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, फाइव मार्कर क्वेश्चन कहाँ से आएंगे, थ्री मार्कर क्वेश्चन या टू मार्कर क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस कौन से चैप्टर में से आने वाले, बहुत सारी चीज़ें हमने क्लियर की है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो उस वीडियो में हमने डिस्कस किया है वो है आइडियल आंसर्स, कि आपको आंसर कैसे देने हैं। थ्री मार्कर, टू मार्कर को कितने पॉइंट्स में देना है, थ्री मार्कर को कितने पॉइंट्स में आपको लिखना है, फाइव मार्कर के आंसर है वो कितने पॉइंट्स में दोगे। तो हमने आंसर आपको दिए थे, सॉल्यूशन एक दिया था, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में Blueprint और Sample Question Paper की एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई, जहां पर सबसे टॉप में सबसे पहले आपको वही Sample Question Paper मिल जाएगा। दूसरी चीज़, एसएसटी अगर बात की जाए, सामाजिक विज्ञान की अगर हम बात करें, एसएसटी सामाजिक विज्ञान हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों की बात करें, तो आपके लिए कंप्लीट पैकेज ऑलरेडी हम पब्लिश कर चुके हैं। क्या कुछ आ चुका है, चैप्टर हम पार्ट्स में पहले आपको दे चुके हैं, क्लियर। उसके बाद हम लेके आए थे one shot video chapter wise, आपने देख लिए हैं। उसके बाद हम लेकर के आए थे chapter wise most important questions. Chapter wise map work की बात करें तो वो सेपरेट भी आ चुके हैं, चैप्टर वाइज भी आ चुके हैं और एक सिंगल वीडियो भी आपको हम दे चुके हैं, पब्लिश हो चुके हैं। हिस्ट्री में डेट्स की इश्यू रहता है, डेट्स की प्रॉब्लम रहती है, तो वो वीडियो अलग से आ चुका है। उसके साथ साथ Blueprint की अगर बात करें कि आपका एग्जाम कैसा आएगा, कहाँ से आएगा, किस चैप्टर में से टू मार्कर क्वेश्चन आएंगे, किस में से केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, तो एक Blueprint जो पैटर्न है उसका वीडियो अलग से आ चुका है। स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए, आपको कौन सा सेक्शन पहले करना है, कौन सा बाद में करना है, मैप वर्क का क्या करना है, कौन सी गलती नहीं करनी है, कहाँ पे मार्क्स कट सकते हैं कट सकते हैं, तो वो स्ट्रेटजी वीडियो भी आपका आ चुका है। यानी कि बहुत कुछ, जो कुछ भी आपको चाहिए वो टोटल कंप्लीट पैकेज है, हम पब्लिश कर चुके हैं। कहाँ मिलेगा ये सारे पैकेज, अगर आपने कुछ मिस कर दिया तो आपको क्लास टेंथ Social Science के जीनियस बैच में जाना है, प्लेलिस्ट में, वहां पर आपको ये सारा कंटेंट एक साथ मिल जाएगा। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस वीडियो की उस Sample Question Paper की। तो जैसा कि आप सभी को बताया कि आपका जो टाइम रहेगा जो एग्जाम का वो रहेगा टू आवर्स, दो घंटे का आपका एग्जाम होगा ये, और मैक्सिमम जो आपके मार्क्स रहेंगे वो फोर्टी ही रहने वाले हैं। ओके, क्लियर। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले से क्लियर है। जो जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको भी रीड करना कि क्या कुछ रहेगा। इसमें आपके टोटल फाइव सेक्शन रहने वाले हैं Social Science SST में। ओके, ए बी सी डी और ई। सभी क्वेश्चंस आपके कंपलसरी रहेंगे। इट मीन्स दैट आपको इंटरनल चॉइसेस मिलेगी, लेकिन क्वेश्चंस को स्किप नहीं कर सकते। जैसे फर्स्ट टू फाइव कंपलसरी है, जो आपका उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है तो उसमें इंटरनल चॉइस है, लेकिन ये नहीं कर सकते आप सिक्स्थ को छोड़ दो। ओके, तो क्वेश्चंस कंपलसरी है, लेकिन इंटरनल चॉइसेस आपको मिलेगी थ्री मार्कर में, इंटरनल चॉइसेस आपको मिलेगी मैप वर्क में भी, इंटरनल चॉइसेस मिलेगी आपको फाइव मार्कर में। तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, बिंदास्त मस्त जाने वाला आपका ये एग्जाम। उसके बाद आपका जो सेक्शन ए रहेगा, पार्ट ए रहेगा, उसमें वन टू फाइव क्वेश्चन रहेंगे, ये आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे। ओके, ये आपके टू मार्कर क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि ये आपका रहेगा टेन मार्क्स का। उसके बाद बी पार्ट की अगर बात करें तो इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट ये रहेंगे, ये आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ये आपके थ्री मार्क रहेंगे, यानी कि आपका नाइन मार्क्स का रहेगा पार्ट बी। उसके बाद थर्ड जो पार्ट है इसमें क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन रहेंगे, ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है, तो ये आपका भी टेन मार्क्स का रहेगा। ओके, यानी कि यहाँ पर सबसे पहले आपके टू मार्कर क्वेश्चन होंगे, उसके बाद थ्री मार्कर क्वेश्चन होंगे और उसके बाद आपके रहेंगे फाइव मार्कर क्वेश्चन। उसके बाद अगर बात की जाए आपके सेक्शन डी की, क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व ये केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। देखने को आसान होते हैं, ईजी है, स्कोरिंग है, लेकिन टाइम कंज्यूमिंग रहेंगे। इस चीज़ को ध्यान में रखना है, टाइम कंज्यूमिंग रहेंगे और यहाँ पर मार्क्स डिडक्ट नहीं होने चाहिए क्योंकि ये स्कोरिंग होता है। क्लियर? लेकिन टाइम हमें कम से कम देना है। अगर हमने थोड़ा सा फोकस नहीं किया और ठीक से रीडिंग नहीं की और दोबारा रीडिंग की नौबत आ गई, इट मीन्स दैट होच पोच हो जाएगा हमारा जो क्वेश्चन है वो सारे के सारे हम अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें फोकस करके अच्छे से रीडिंग देनी होगी इनको। उसके बाद लास्ट जो हमारा ई पार्ट रहेगा उसमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन रहेगा, उसमें थर्टीन पॉइंट वन जो है वो हिस्ट्री में से रहेगा, एक वन मार्क्स का रहेगा। इसमें हमें आइडेंटिफाई करना है, यानी कि पॉइंट दिया होगा ई, हमें आइडेंटिफाई करना कि ये कौन सा है। क्लियर? और उसके बाद थर्टीन पॉइंट टू है, उसमें दो क्वेश्चन रहेंगे, ये आपके जियो में से रहेंगे और इनको हमें लोकेट करना है। ओके, जैसे दे दिया कोई भी एक न्यूक्लियर पावर प्लांट, अणु केंद्र दे दिया, हमें उसको लोकेट करना है। एक हमें पोर्ट दे दिया, एयरपोर्ट दे दिया, उसको हमें लोकेट करना, लाइक दैट, इस टाइप के रहने वाले। अब हम थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट की भी यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपको कैसे करना है। जैसे पहला जो आपका पार्ट है जो टेन मार्क्स का रहेगा, उस पार्ट को आपको पहले थर्टी मिनट्स में करना है। ओके, पहले थर्टी मिनट्स में। दूसरा जो पार्ट है उसमें थ्री आपके थ्री मार्कर क्वेश्चन है, उसको आपको फिफ्टी फाइव मिनट्स तक कर लेना है, यानी कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स में, पच्चीस मिनट में आपको उसको निपटाना है। उसके बाद तीसरा जो पार्ट है आपका, उसमें आपको कितने देने हैं, आपको थर्टी मिनट्स देने हैं, जिसमें लॉन्ग आंसर टाइप टू क्वेश्चन है, फाइव मार्कर क्वेश्चन है, तो आपको फिफ्टीन मिनट्स में एक क्वेश्चन करना है, फिफ्टीन में दूसरा करना है, यानी कि एक घंटे पच्चीस मिनट के आसपास आपका ये हो जाना चाहिए। तीसरा जो आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है तो उसको भी आपको पच्चीस मिनट ही देने हैं, मैक्सिमम पच्चीस मिनट बहुत ज़्यादा है, बीस मिनट में भी करने की कोशिश करने। उसके बाद यानी कि ये आप अगर हम लास्ट तक की अगर बात करें तो ये आपका हो जाएगा एक घंटे पचास मिनट के आसपास, और लास्ट के टेन मिनट्स में आप मैप वर्क को ईजिली कर पाओगे, क्योंकि मैप वर्क में आपको टू थ्री फोर मिनट्स ही लगने हैं। क्लियर? तो ये थोड़ा सा डिस्कस हम इसलिए करें कि आपके माइंड में रहे कि आप जब बीच में टाइम देखो तो आपको पता होना चाहिए कि थर्टी मिनट्स, अच्छा हाफ एन आवर हो गया, मेरा पहला पार्ट हो जाना चाहिए, अच्छा एक घंटे के आसपास हो गया, मेरे फर्स्ट और सेकंड पार्ट हो जाने चाहिए, अच्छा एक घंटा तीस मिनट हो गया, मेरे पहले थ्री पार्ट्स हो जाने चाहिए, तो आप माइंड में लेकर के चलोगे। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं क्वेश्चन आंसर के साथ कि कैसे रहेंगे आपके क्वेश्चंस। तो ये जो Sample Question Paper है, सिर्फ Sample Question Paper नहीं, practicepaper है। क्लियर? practicepaper का मतलब कि आपको प्रैक्टिस भी करनी है, प्रैक्टिस कीजिएगा। और ये वो क्वेश्चंस है जो आपके एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं उनको मैंने यहाँ पर उठाया। तो यहाँ पे फर्स्ट आपका क्वेश्चन दिया गया, why did Gandhi ji call off non cooperation movement. Gandhi ji ने असहयोग आंदोलन वापस क्यों लिया था, ये हमें बताना है। टू मार्कर में, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है। तो गांधी जी के असहयोग आंदोलन वापस लेने का बड़ा कारण था चौरी चौरा की घटना। ओके, चौरी चौरा की घटना क्या थी? चौरी चौरा गोरखपुर में, यानी कि यूपी में गोरखपुर के पास एक स्थान है, छोटी सी जगह, बिहार की साइड में जब जाते हैं तो वहां पर है, ठीक। तो यहाँ पर जो असहयोग आंदोलन के दौरान जो आंदोलनकारी थे वो हिंसक हो गए थे, क्योंकि पुलिस ने लाठीचार्ज किया था, तो भीड़ थी वो भिड़क, भड़क गई और भीड़ ने एक पुलिस थाने को आग लगा दी और उस पुलिस थाने में 22 पुलिस वाले जिंदा जल करके मर गए थे। क्योंकि गांधी जी हिंसा के प्रयोग के सख्त खिलाफ थे, इसलिए गांधी ने इस घटना के बाद, यानी कि चौरी चौरा की घटना के बाद, इस आंदोलन को वापस ले लिया था। ओके, तो आपको सिर्फ ये बताना है, तो इसमें थोड़ा सा तो हमें बताना पड़ेगा कि क्या हुआ था। कि असहयोग आंदोलन के दौरान जो शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रही थी उस भीड़ के ऊपर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज किया जाता है। कहाँ किया जाता है? यूपी में गोरखपुर के पास चौरी चौरा स्थान है, वहां पर भीड़ भड़क जाती है और पास के पुलिस थाने को आग लगा देती है और उस घटना में 22 पुलिस वाले जिंदा जल के मारे जाते हैं। और इस घटना के बाद, क्योंकि एक हिंसक घटना होती है, तो इस घटना के बाद गांधी जी है इस आंदोलन को वापस ले लेते हैं। तो ये हमें यहाँ पर बताना है। ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। ये भी पूछा जा सकता है चौरी चौरा की घटना क्या थी, तो भी हम यही बताएंगे। उसके बाद सेकंड हमारा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया, सीमांत सड़कों का, write the importance of border roads, सीमांत सड़कों का महत्व बताइए। ओके, तो पॉइंट्स में लिखोगे आप, क्लियर। कोशिश करना है कि ज़्यादातर क्वेश्चन है आपको 99% जो क्वेश्चन है वो आप पॉइंट्स में ही करोगे। तो सीमांत सड़कों का महत्व क्या है? सीमांत सड़कें कौन सी होती है? बॉर्डर रोड्स। बॉर्डर रोड्स कौन से होते हैं? जो बॉर्डर एरिया में बनाए जाते हैं, समझ रहे हो ना, यानी कि जैसे इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ बना हुआ है, इंडिया चाइना बॉर्डर के साथ बना हुआ है, म्यांमार बॉर्डर के साथ बना हुआ है, तो वो बॉर्डर रोड्स हैं। तो ये जो बॉर्डर रोड्स हैं ये देश की सुरक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। These are very important for the national security. Okay, देश की सुरक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये कि जैसे हम अगर बात करें जो युद्ध सामग्री है या जो भी रसद सामग्री है वो आर्मी तक जब हम पहुंचाते तो वो इन्हीं सड़कों से पहुंचाया जाता है। तीसरा, ये जो सड़कें होती है ये बॉर्डर एरिया को देश के इंटरनल पार्ट के साथ कनेक्ट करती है, उनको जोड़ती है, तो उन इलाकों के जो विकास है उसमें मदद करती है। ओके, तो तीन पॉइंट्स देखते होगे काफ़ी रहेगा टू मार्कर के लिए कि देश की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, जो वहाँ के जो सैनिक हैं वहाँ तक युद्ध सामग्री भी इन्हीं रास्तों से पहुँचाई जाती है। तीसरा ये कि बॉर्डर एरिया को ये देश के अन्य भागों से कनेक्ट करते हैं। और चौथा, उन एरिया के विकास के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। ओके, तो ये आप यहाँ पे लिखोगे। उसके बाद थर्ड हमारा क्वेश्चन दिया गया, राजनीतिक दलों के तीन घटकों के नाम बताइए। Name the three components of political party. Political party क्या होती है? पॉलिटिकल पार्टी कुछ लोगों का एक समूह होती है, ग्रुप होती है, जिनका मुख्य उद्देश्य होता है चुनाव लड़ना और सरकार बनाना। भाई इसीलिए तो वो साथ साथ आते हैं ना, चुनाव लड़ेंगे और सरकार बनाएंगे, अदरवाइज तो पॉलिटिकल पार्टी का कोई मतलब ही नहीं होता अगर वो चुनाव लड़के सरकार बनाने के नहीं सोचेंगे। तो उसके तीन घटक होते हैं। एक होते हैं मुख्य नेता, ओके, मेन लीडर्स हो गए। उसके बाद एक्टिव मेंबर्स यानी कि सक्रिय कार्यकर्ता होते हैं, और तीसरे होते हैं अनुयायी यानी कि फॉलोअर्स। मेन लीडर्स आप समझते ही हो कि मतलब जो टिकटें लेते हैं, चुनाव लड़ते हैं, बाद में जीत जाए तो मंत्री संतरी बनते हैं, वो हो गए मुख्य नेता। दूसरे होते हैं एक्टिव मेंबर्स, मतलब पक्के वाले, जो आप सोशल मीडिया पे देखोगे कि बहस करते इधर से उधर मिल जाएंगे, सारा दिन वही करते मिलेंगे, या रैली वगैरह होती है तो उसमें वो सबसे आगे मिलेंगे, तो वो वाले। और तीसरे फॉलोअर्स होते हैं जो चुपचाप किसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट देते हैं लेकिन हो हल्ला नहीं करते, वो हो गए तीसरे टाइप के। क्लियर? तो इसके तीन घटक होते हैं, मुख्य नेता, उसके बाद सक्रिय मेंबर, सक्रिय सदस्य, और तीसरे हो गए अनुयायी, यानी कि main leaders, active members and followers. उसके बाद थर्ड के बाद फोर्थ हमारा क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रमुख कार्य कौन कौन से, यानी कि what are the main functions of RBI. RBI के मेन फंक्शन कौन कौन से होते हैं? पहला ये कि आरबीआई है वो एक तरीके से ऑब्जर्व करता है बाकी बैंकों के कार्य को, यानी कि आरबीआई देश के अन्य प्रमुख बैंकों के कार्यों की निगरानी करता है। दूसरा, ये देश के जो बैंक होते हैं उनके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस यानी कि नियम कायदे कानून निश्चित करता है। तीसरा, ये बैंकों के बैंक के रूप में कार्य करता है, यानी कि इन बैंकों को जब भी अगर ज़रूरत होती है ऋण की, लोन की, तो ये उनको ऋण भी उपलब्ध करवाता है। ओके, इसके साथ साथ सरकार को भी जब भी आवश्यकता होती है तो आर्थिक मुद्दों के ऊपर आरबीआई सलाह भी देता है। ओके, यानी कि चार कार्य हम लिख देंगे, काफ़ी रहेगा। पहला कार्य क्या होता है, ये बैंकों के कार्यों के ऊपर निगरानी करता है। ओके, दूसरा, ये बैंकों के लिए नियम कायदे कानून तय करता है। तीसरा, ये बैंकों को आवश्यकता पड़ने पर ऋण उपलब्ध करवाता है, यानी कि बैंकों के बैंक के तौर पे कार्य करता है। चौथा, सरकार को जब भी आवश्यकता होती है तो आर्थिक मुद्दों पर ये सलाह भी देता है। तो ये चार कार्य रहेंगे, यहाँ पे आप लिख सकते हो। उसके बाद फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया, why is the sugar industry shifting to South India. Sugar industry है वो साउथ इंडिया की तरफ जा रही है। लास्ट अगर थर्टी फोर्टी ईयर्स की बात करें, चीनी उद्योग दक्षिण भारत की तरफ जा रहा है, क्यों जा रहा है, इसके कई सारे कारण है। ओके, हमें two three maximum two marker question है, थ्री पॉइंट्स तक जाना है। ओके, अगर आपके पास टाइम है, लग रहा है कि शॉर्ट आपने लिखा है, तो आप फोर तक जा सकते हो, लेकिन अगर आपके टू हैं तो थ्री तक तो आपको जाने की कोशिश करनी करनी है, ताकि कोई गुंजाइश ना रहे कि आपके मार्क्स डिडक्ट हों।
तो चीनी उद्योग है दक्षिण भारत की तरफ क्यों जा रहा है, तो इसका पहला कारण है वहाँ के क्लाइमेट, कि वहाँ की जो जलवायु है वो ज़्यादा सूटेबल जलवायु है गन्ने की फसल के लिए, और इसके कारण वहाँ का जो गन्ना होता है वो ज़्यादा मोटा होता है और उसमें सुक्रोज यानी कि रस की मात्रा ज़्यादा होती है। ज़्यादा मात्रा मतलब ज़्यादा प्रोडक्शन, पहली चीज़। दूसरा कारण ये कि वहाँ पर पिड़ाई का जो टाइम होता है, जो शुगर केन क्रशिंग टाइम होता है, वो लगभग 9 से 10 महीने का होता है, जो कि बहुत लंबा चलता है। तो इसके कारण भी जो चीनी मिलें वो फ़ायदे में रहती है, क्योंकि यहाँ की उत्तरी भारत की चीनी मिलों के साथ क्या होता है, 4-5 महीने वो चलता है और उसके बाद बाकी टाइम वो मिलें बंद रहती है। ओके, इसलिए वो घाटे में चलती है मिलें। तो वहाँ पर गन्ने की पिड़ाई का समय लंबा है। पहला तो ये कि वहाँ की जलवायु गन्ने के उत्पादन के लिए ज़्यादा अनुकूल है, तो वहाँ पर रस की मात्रा भी ज़्यादा होती है और उसकी मोटाई गन्ने की ज़्यादा होती है। दूसरा, वहाँ पर पिड़ाई का समय लंबा होता है, इसलिए भी चीनी मिलें फ़ायदे में रहती है। तीसरा, वहाँ की ज़्यादातर जो चीनी मिलें हैं वो जो चीनी मिलें वो सहकारी क्षेत्र में यानी कि सरकार के अंडर में नहीं है, बल्कि लोगों की खुद की लगाई हुई है, इसलिए वो मुनाफा वहाँ पर ज़्यादा होता है, इसलिए भी वहाँ पर जा रही है। चौथा कारण, वहाँ की चीनी मिलें नई है तो इसलिए वहाँ पे लाभ ज़्यादा होता है। उत्तर भारत की जो चीनी मिलें वो पुरानी है, पुरानी टेक्नोलॉजी से काम करी तो उसके कारण यहाँ पर घाटे का सौदा है। पांचवा लाभ ये है कि वो जो साउथ इंडिया है तो वहाँ से पोर्ट की सुविधा उपलब्ध है, बंदरगाहों की, यानी कि मशीनों का आयात करना है या चीनी का निर्यात करना है, एक्सपोर्ट करना है, तो वो सारी फैसिलिटीज़ मिलती है। तो इन कारणों से चीनी मिलें धीरे धीरे यूपी बिहार से निकल के महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना की तरफ जा रही है। तो ये रहेगा हमारा फर्स्ट पार्ट। उसके बाद हम सेकंड पार्ट की अगर बात करें तो सेकंड पार्ट में हमारे रहेंगे थ्री थ्री मार्क क्वेश्चन, लेकिन इसमें हमें जो सिक्स्थ क्वेश्चन है उसमें मिलेगा हमें इंटरनल चॉइस। ओके, यहाँ पे जैसे दिया गया ऋण की शर्तों से आप क्या समझते हैं, और यानी कि what do you mean by the terms of credit, या फिर ऑप्शन में दिया गया explain the role of self help group for the poor, निर्धनों के लिए स्वयं सहायता समूह की भूमिका की व्याख्या कीजिए। ओके, यानी कि इंटरनल जो चॉइस मिलेगी वो सेम चैप्टर से ही मिलेगी हमें। तो इसमें पहला दिया गया टर्म्स ऑफ क्रेडिट, यानी कि ऋण की शर्तें क्या होती है। मान लीजिए किसी भी बंदे को लोन लेने के लिए बैंक में जाना है, क्या क्या डिस्कस हुआ? सबसे पहले बात होगी ब्याज के ऊपर, डिस्कस को ना ब्याज के ऊपर। उसके बाद किसके ऊपर होगी, उसके बाद में बात होगी आपके कागजात, डॉक्यूमेंट्स आपके पास है या नहीं, ओके, उसकी बात होगी। उसके बाद बात होगी आपके कोलेट्रल्स मतलब समर्थक ऋणाधार की। उसके बाद बात होगी आप लौटाओगे कैसे और लौटाओगे कब तक। तो इन सबको ही ऋण की शर्तें कहते हैं। ओके, यानी कि ब्याज की दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करेंगे ना सबसे पहले कि क्या ब्याज लगेगा। उसके बाद हम बात करेंगे कोलेट्रल्स यानी कि समर्थक ऋण आधार जो गारंटी के तौर पे जमा करवाएंगे, उसकी बात करेंगे। हाँ जी, मैं तो गवर्नमेंट जॉब में हूँ, मेरे पास प्लॉट है, मेरे पास गाड़ी है, किसके बेस पे हम लोन लेंगे। उसके बाद बात होगी उनके डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे। ओके, डॉक्यूमेंट्स के बिना बात नहीं पड़े बनेगी ना, वरना तो हम बता बता देंगे कि भाई ये मेरा प्लॉट है, ऐसे तो कोई बता देगा, डॉक्यूमेंट्स चाहिए। उसके बाद बात होगी कि आप कब तक लौटाओगे, मतलब 10 सालों में, 10 ईयर्स में, 20 ईयर्स में। उसके बाद ये कि कैसे लौटाओगे, मंथली इंस्टॉलमेंट होगी, सिक्स मंथली होगी, कैसे होगी? तो ये सारी चीज़ें आ जाती है ऋण की शर्तों में। ओके, तो पहले आप लिखोगे ऋण की शर्तों में निम्नलिखित शामिल है और उसमें से कुछ चीज़ें अगर एक्सप्लेन करनी हो तो थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दोगे, otherwise need not to explain. तो इन्हें बोलते हैं ऋण की शर्तें। उसके बाद यहाँ पे explain the role of self help group for the poor, निर्धनों के लिए स्वयं सहायता समूह की भूमिका की व्याख्या कीजिए। एक चीज़ आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चंस किसी भी Sample Question Paper में आए, कहीं से भी आए, उनके सॉल्यूशन आंसर्स हमने ऑलरेडी mostimportantquestions में दे रखे हैं। ओके, तो अगर आपको यहाँ से लग रहा है कि नहीं हमने ज़्यादा फास्ट कर लिया, समझ में नहीं आया, मुझे ये नोट करना है, मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन तो आना है, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा, वो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। तो यहाँ पे जो स्वयं सहायता समूह क्या होते हैं कि ये पंद्रह से बीस महिलाओं के विशेष तौर पे, जरूरी नहीं कि महिलाओं लेकिन ज़्यादातर महिलाओं का समूह होता है पंद्रह से बीस, जो कि निर्धन परिवार से या मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखते हैं। ये लोग मिलकर के एक साझा काम करते हैं और साथ साथ ये सेविंग करते हैं, बचत करते हैं। बचत है वो इनकी आय के ऊपर निर्भर करती है, वो दस रुपये से लेकर के सौ रुपये, दो सौ रुपये, पाँच सौ रुपये या एक हज़ार रुपये पर महीना हो सकती है प्रति व्यक्ति। ओके, उसके बाद यानी कि ये क्या करते हैं, पंद्रह से बीस व्यक्तियों का समूह होता है स्वयं सहायता समूह, ये मिलकर के कोई काम धंधा करते हैं और साथ ही साथ बचत करते हैं। बचत कितनी भी हो सकती है उस समूह के आय के ऊपर निर्भर करेगी। उसके बाद ये अगर वो रेगुलर बचत करते हैं तो उनके पास अच्छा खासा पैसा इकट्ठा हो जाता है। तो अगर किसी सदस्य को ज़रूरत हो इनमें से पंद्रह से बीस व्यक्तियों में से, तो उसको वो कम ऋण पर ब्याज दे देते हैं। यानी कि ये देखो बिना बैंक से जाए बिना भी इनको कम ब्याज पर ऋण मिल जाता है, कम ब्याज के ऊपर। इसके साथ साथ एक और फायदा ये होता है कि अगर ये लगातार सेविंग करते हैं दो तीन वर्षों तक, तो बैंक भी इनको बिना किसी कोलेटरल्स के लिए ऋण देने के लिए तैयार हो जाता है। कोलेटरल्स मतलब जो गारंटी, अगर क्योंकि आमतौर पे गरीब लोग होते हैं उनके पास ना ज़मीन होती है, ज़मीन होती है तो उसके कागजात नहीं होते, तो इनको बैंक लोन नहीं देता। लेकिन अगर वो स्वयं सहायता समूह बना करके सेविंग करते हैं दो या तीन वर्षों तक, तो उसके बाद बैंक है वो बिना किसी गारंटी के लिए लोन देने के लिए तैयार हो जाता है। यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये निर्धन लोगों के लिए, जो पुअर पर्सनस है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो अपने बिजनेस को आगे कैरी ऑन कर पाएँ, क्योंकि कैरी ऑन कब कर पाएंगे, जब उन्हें सस्ते में लोन मिलेगा, और सस्ते में लोन बैंक से मिल सकता है और बैंक से मिलेगा स्वयं सहायता समूह के थ्रू, अगर समर्थक ऋण आधार नहीं है तो। ओके, तो ये हमें यहाँ पर बताना है कि क्या होता है और क्यों इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद सेवन्थ जो हमें क्वेश्चन दिया गया, सेवन्थ क्वेश्चन यहाँ पर है आपका कि why did the plantation workers of Assam join the non cooperation movement. ये जो क्वेश्चन आपका एक फाइव मार्कर क्वेश्चन बनेगा, उसमें भी आ सकता है। ओके, असम के बगानी श्रमिकों ने असहयोग आंदोलन में भाग क्यों लिया था, ये हमें बताना है। तो ये जो क्वेश्चन है हमने डिटेल में भी डिस्कस किया था, जब चैप्टर किया था तब मैंने बताया था कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसमें किस टाइप का क्वेश्चन बनता है कि असहयोग आंदोलन के दौरान जो विभिन्न लोगों ने, विभिन्न समूहों ने भाग लिया था, उनके लिए जो एक शब्द हमने प्रयोग किया था स्वराज। स्वराज का अर्थ इन इन समूहों के लिए अलग अलग था। कैसे अलग अलग था? तो हमने तीन एग्जाम्पल दिए थे। एक तो अवध के किसानों का एग्जाम्पल दिया था, एक आंध्र प्रदेश के आदिवासियों का एग्जाम्पल दिया था और तीसरा एग्जाम्पल दिया था हमने जो असम के चाय बागानी श्रमिक थे उनका। तो यहाँ पर हमें उन्हीं का ही बताना है कि असम के बागानी श्रमिकों ने असहयोग आंदोलन में भाग क्यों लिया था। कि असम के जो ये बागानी श्रमिक थे, प्लांटेशन वर्कर्स थे, इन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में बढ़ चढ़ करके भाग लिया, लेकिन इनके लिए स्वराज का अर्थ अलग था। अब गांधी जी के लिए स्वराज का अर्थ क्या था? स्वराज का अर्थ था कि अंग्रेजों को भारत से निकालना है, मतलब खुद का शासन लेकर के आना है। लेकिन इनके लिए स्वराज का अर्थ अलग था। इनके अनुसार कि अगर स्वराज आया तो इनको वापस गांव में जाने की परमिशन मिल जाएगी, क्योंकि इनको गांव में नहीं जाने दिया जाता था वापस। अठारह सौ उनसठ का एक इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट था, उसके तहत इनको बागानों में काम पर भेजा गया था। उसके एक कंडीशन के ऊपर इनसे हस्ताक्षर करवाए जाते थे या अंगूठा लगवाया जाता था कि भाई बिना परमिशन के आप गांव नहीं जाओगे, और परमिशन देते ही नहीं थे। तो इनको लगता था कि अगर स्वराज आया तो इनको गांव में वापस आने का मतलब हक मिल जाएगा। दूसरे ये था कि जो पुराने वन का जो वन अधिकार थे इनसे छीन लिए गए थे, वो वन अधिकार इनको वापस दे दिए जाएंगे, नए वन कानून है उनको समाप्त कर दिया जाएगा और इनको गांव में अपनी ज़मीनें वापस मिल जाएगी। यानी कि ये सब कुछ इनको लग रहा था। तो इनको इनके लिए स्वराज का अर्थ था कि इनको बागानों से वापस घर लौटने की परमिशन, इजाज़त दे दी जाएगी, नए कानून है वो समाप्त कर दिए जाएंगे और गांव में इनको ज़मीनें मिल जाएगी। तो इनके लिए बस इतना सा अर्थ था। तो यही हमें यहाँ पर बताना है। उसके बाद एट्थ जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, political parties are a necessary condition for a democracy, explain the function of political party. कि हमें इस कथन को ध्यान में रखते हुए हमें बताना है राजनीतिक दलों के कार्य। क्लियर? तो हम डिटेल में, बहुत डिटेल में नहीं जा रहे हैं क्योंकि डिटेल में चैप्टर भी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप वहां से देख सकते हो। तो राजनीतिक दलों की हमें आवश्यकता क्यों होती है, कार्य कार्य क्या होते हैं, तो एक ही बात है। तो इनके जो फंक्शन होते हैं या इनकी नीड जो होती है, पहला होता है चुनाव लड़ने के लिए। इनका प्रमुख कार्य होता है चुनाव लड़ना, क्योंकि राजनीतिक दलों को बनाया इसलिए जाता है कि वो चुनाव लड़ते हैं और सरकार बनाते हैं। तो पहला प्रमुख कार्य है चुनाव लड़ना, क्योंकि अगर डेमोक्रेसी में चुनाव होगा और अगर चुनाव लड़ने के लिए राजनीतिक दल नहीं होंगे तो क्या होगा, हर व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। हर व्यक्ति अगर चुनाव लड़ेगा तो मतलब सरकार चलानी बड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि बांध के रखना, हर कोई अपने अपनी चलाने की कोशिश करे, हर कोई कहेगा मैं चौधरी, मैं प्रधानमंत्री बनूंगा, तो वहाँ दिक्कत आएगी। इसलिए सबसे प्रमुख जो इनका कार्य होता है वो है एक विचारधारा के लोगों को साथ लेकर के चुनाव लड़ना। दूसरा कार्य होता है सरकार का गठन करना। इसमें से जिस दल को बहुमत मिलता है, बहुमत मतलब आधे से ज़्यादा, एक ज़्यादा सीट जो मिलती है, जैसे दिल्ली में सत्रह विधानसभा की सीट है तो जिसको छत्तीस, थर्टी सिक्स सीट मिलेगी तो वो सरकार बनाएगा। तो दूसरा प्रमुख कार्य सरकार बनाना और उसको चलाना। तीसरा कार्य होता है विपक्ष की भूमिका निभाना, कि जो दल चुनाव हार जाते हैं वो विपक्ष की भूमिका निभाते हैं। जैसे दिल्ली की बात करें तो बीजेपी विपक्षी दल है, ओके, ओपोजिशन पार्टी है। देश की अगर बात करें तो कांग्रेस ओपोजिशन पार्टी है।
लोकतंत्र में उनकी भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। सरकार की कमियों को जनता के सामने वही तो लेकर के आते हैं। ओके, तो ये तीसरा कार्य हो गया। चौथा कार्य होगा कानून बनाना। अब कानून कौन बनाते हैं? संसद बनाते हैं। संसद में कौन है? इन्हीं राजनीतिक दलों के सदस्य होते हैं। तो ये भी चौथा कार्य हो गया। पांचवा कार्य हो गया देश के लिए नीतियों का निर्माण करना। कौन करते हैं नीतियों का निर्माण? जब चुनाव होते हैं तो यही वादे करते हैं ना, वही तो नीतियाँ होती हैं। तो वो नीतियों का निर्माण भी इन राजनीतिक दलों के द्वारा किया जाता है। ओके, ये पांचवा कार्य हो गया। छठा कार्य हो गया जनता और जो सरकार है उनके बीच में कड़ी का कार्य करना। अब जो जनता होती है वो सरकार तक तो पहुंच होती नहीं, लेकिन राजनीतिक दलों के जो छुट भैये नेता होते हैं वहां तक जरूर जरूर पहुंच होती है। तो ये बीच में कड़ी का कार्य करते हैं और जनता की समस्या को सरकार तक पहुंचाते हैं। ओके, तो ये छः सात भी लिख ज़्यादा हो गए, थ्री मार्कर, फोर भी लिख दोगे तो काफ़ी रहेगा आपके लिए। उसके बाद सी सेक्शन हमारा रहेगा। सी सेक्शन में हमें दिए गए लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए जो हमारा फर्स्ट है, there is lack of internal democracy within the political parties, justify the statement with three arguments. राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र का अभाव है, तीन तर्क देकर के इस कथन को स्पष्ट करना है। अब देखिए कि ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है, थ्री पॉइंट्स देखेंगे कि आप फाइव मार्क्स हमें मिलेंगे, नहीं मिलने वाले हैं। ओके, तो हमें क्या करना है कि हमें पहले बताना है राजनीतिक दल क्या है, परिभाषा देनी कि राजनीतिक दल कुछ लोगों का एक समूह होता है जिसका प्रमुख उद्देश्य होता है चुनाव लड़ करके सरकार बनाना। ओके, इसके तीन अंग होते हैं, जो मुख्य नेता हो गए, सक्रिय कार्यकर्ता हो गए, एक्टिव मेंबर्स हो गए और अनुयायी हो गए। उसके बाद हम बताएंगे कि राजनीतिक दलों की कमियों के बारे में। तो उसकी कई सारी कमियां होती हैं, जैसे आ, कई सारी कमियों की बात करें तो एक तो जो कमी होती है कि उनमें आंतरिक लोकतंत्र का अभाव होता है, जैसे इसमें बात की गई है। दूसरे ये होता है कि वहाँ पर परिवारवाद हावी होता है कि एक ही परिवार होता है, कई बार राजनीतिक दलों के ऊपर उसी का कब्जा होता है। तीसरी कमी होती है धन, तीसरी जो समस्या होती है, चुनौती होती है धन बल। पांचवा हो गया बाहुबल और विकल्पहीनता, यानी कि इस प्रकार की चुनौतियां होती है। उनमें से एक चुनौती यहाँ पर पूछी गई, तो हमें क्या करना है, राजनीतिक दल की हम परिभाषा देंगे, उसके तीन अंग घटक है उनके बारे में बात करेंगे और उसके बाद बात करेंगे राजनीतिक दल कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करें, तो उसमें से हम शॉर्ट में लिख सकते हैं कि कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करें, जैसे परिवारवाद की चुनौती हो गई, आंतरिक लोकतंत्र का अभाव हो गया, धन बल की चुनौती हो गई, बाहुबल की चुनौती हो गई, विकल्पहीनता की चुनौती हो गई। उसमें से फिर हम आंतरिक लोकतंत्र के अभाव के बारे में देंगे कि आंतरिक लोकतंत्र के अभाव का अर्थ है कि जो लोकतंत्र के नियम होते हैं राजनीतिक दल, खुद में ही वो डेमोक्रेसी नहीं है। नंबर वन, जैसे यहाँ पर जब भी निर्णय लिए जाते हैं किसी भी राजनीतिक दल के, तो वो निर्णय पार्टी के कुछ नेता ही मिलकर के लेते हैं, सभी कार्यकर्ताओं की राय नहीं जानी जाती। दूसरा कि कई राजनीतिक दल ऐसे होते हैं जहां पर परिवारवाद हावी होता है और वहां पर उन्हीं परिवार के सदस्य उनके पास आगे बढ़ने का मौका होता है, चाहे कोई कितना ही बेहतर नेता क्यों ना हो, वो टॉप पर नहीं पहुंच पाता। तो यहाँ पर देखिए आंतरिक लोकतंत्र नहीं है। तीसरा ये कि चाहे कितना ही पुराना ही कार्यकर्ता क्यों ना हो, कई बार जिसके पास पैसा होता है आमतौर पे वो टिकट हथिया लेते हैं। तो ऐसे तीन हमें एग्जाम्पल देकर के बताना है कि वास्तव में वहाँ पे डेमोक्रेसी पॉलिटिकल पार्टीज में नहीं होती है। क्लियर।
उसके बाद ऑप्शन में दिया गया why can't modern democracy exist without political parties, explain any four reasons. कि मॉडर्न डेमोक्रेसी, आधुनिक लोकतंत्र की बात करें तो उसमें राजनीतिक दलों के बिना काम ही नहीं चल सकता। कुछ हमें चार एग्जाम्पल देने, चार क्यों, अभी हमने बात की थी राजनीतिक दलों की आवश्यकता क्यों होती, कार्य और आवश्यकता एक ही चीज़ है। तो वो आप बता दोगे कि चुनाव लड़ने के लिए, सरकार बनाने और चलाने के लिए, विपक्ष की भूमिका के लिए, ओके, कानून के निर्माण के लिए, नीतियों के निर्माण के लिए, जनता और सरकार के बीच में कड़ी का कार्य करने के लिए, जनमत के निर्माण के लिए, तो छः सात कार्य हैं जिनके लिए हमें राजनीतिक दलों की आवश्यकता होती है, वही आपको यहाँ पर लिखने हैं। उसके बाद टेंथ जो हमें क्वेश्चन दिया गया, दसवां हमारा प्रश्न दिया गया, what do you mean by fair globalisation, give some suggestion for fair globalisation. Fair globalisation है क्या और उसके लिए हमें कुछ सजेशन देने, यानी कि न्याय संगत वैश्वीकरण है क्या और उसके लिए कुछ सुझाव दीजिए। न्याय संगत वैश्वीकरण का मतलब है कि जिससे सबको एक जैसा लाभ हो। अब जो वैश्वीकरण हुआ है, यानी कि पूरा विश्व क्या, विश्व का एकीकरण हो गया, पूरा विश्व एक गांव की तरह हो गया, अमेरिका का प्रोडक्ट यहाँ मिल रहा है, यहाँ का प्रोडक्ट अमेरिका मिल रहा है, वो एक गैप रहा ही नहीं है। ऐसे लगता है कि हम एक ही गाँव में एक ही जगह पे रह रहे हैं। तो वो वैश्वीकरण है, उसके लाभ हुए हैं, लेकिन सबको लाभ नहीं मिले। जैसे शहरी उपभोक्ता है, जो अर्बन कंज्यूमर्स है, उनको लाभ हुए हैं, बड़े लोग हैं उनको लाभ हुए हैं, लेकिन जो श्रमिक हैं, जो छोटे जिनके इंडस्ट्रीज़ थी वो हैं, या ग्रामीण लोग हैं, उनको इतना बेनिफिट नहीं हुआ है। तो इसका मतलब ये न्याय संगत नहीं है, फेयर नहीं है। तो फेयर के लिए क्या किया जा सकता है, जैसे जो छोटे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, स्मॉल इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनके संरक्षण के लिए सरकार को ट्रेड बैरियर्स का सीमित प्रयोग करना चाहिए, व्यापार अवरोधकों का सीमित प्रयोग कर सकती है सरकार, उनको आर्थिक सहायता दी जानी चाहिए। ओके, तीसरा, श्रम कानूनों को सख्ती से लागू करे ताकि श्रमिकों का शोषण ना हो, ये किया जा सकता है। चौथा, जो विकासशील देश है, क्योंकि इनको ज़्यादा फायदा नहीं हो रहा है, विकसित देशों को ज़्यादा फायदा हो रहा है, तो इनको डब्ल्यूटीओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन है उसके ऊपर दबाव बनाना चाहिए। तो ये दो या तीन हम सुझाव दे देंगे। ओके, अगर फिर भी सरकार नहीं सुनती है तो लोगों को आंदोलन के द्वारा सरकार के ऊपर दबाव बनाना चाहिए, क्योंकि इससे सरकार को सुनना पड़ेगा। जैसे अभी अगर एग्जाम्पल लें, कृषि कानूनों की बात हो रही थी, तो कृषि कानूनों में कहीं ना कहीं जो विश्व व्यापार संगठन था उसका दबाव था कि अमेरिका वहाँ से सब्सिडी नहीं जा रही या वहाँ पर ऐसा हो रहा है, तो विकासशील देशों को भी, डेवलपिंग कंट्रीज़ को भी ऐसा ही करना चाहिए। तो गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं प्रेशराइज होना पड़ा था, लेकिन लोगों ने आंदोलन का रास्ता अपनाया और सरकार को फिर पीछे हटना पड़ा था। तो ऐसा ही कुछ किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट जो दिया गया सेकंड क्वेश्चन है, describe the impact of globalisation on Indian economy with example. वैश्वीकरण के भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभावों का वर्णन करना हमें, तो इसके लाभ भी हुए, कुछ नुकसान भी हुए, तो दोनों चीज़ें हमें बतानी है।
क्लियर? तो इसके बहुत सारे पॉइंट्स आप लिख सकते हो। जैसे पहली अगर बात करें तो इससे क्या लाभ हुए? पहला जो लाभ पहुंचा हमें वो ये कि हमें बहुत ज़्यादा बेहतर विकल्प मिले। पहले की बात करें वैश्वीकरण से पहले तो हमारे सामने विकल्प नहीं थे। जैसे मोबाइल की बात करें, एक या दो कंपनी थी, ऑटोमोबाइल की बात करें एक या दो कंपनी थी। आप मार्केट में चले जाइए, कंफ्यूज हो जाओगे क्या लें और क्या ना लें। तो विकल्पों में बढ़ोतरी हुई है। ओके, सेकंड हुआ है दाम में कमी आई है, सस्ते प्रोडक्ट अवेलेबल हैं पहले के कंपैरिजन में। पहले की अगर बात करें उन्नीस सौ अठानवे निन्यानवे के आसपास की, नाइनटीन नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन के आसपास की, तो नोकिया जो मोबाइल था, जो टॉर्च वाला था जिसमें सांप वाला गेम होता था, वो सात हज़ार के आसपास का आता था। अब देखिए आठ सौ रुपये में आपको मल्टीमीडिया सेल फोन मिल जाते हैं। तो दामों में कमी आई है। तीसरा, गुणवत्ता, क्वालिटी में इंप्रूवमेंट हुई है। कैमरा देखिए कितने गजब के आ रहे हैं, पहले आते ही नहीं थे, मतलब कैमरे ही नहीं आते थे। पचास हज़ार में जो कैमरे आते थे वो आपको पाँच हज़ार में मिल रहे हैं। ओके, सर्विस सेवाएं बढ़िया हुई है। पहले जो मोबाइल फ़ोन तो होते नहीं थे, मतलब लैंडलाइन होते थे या सिम बंद हो गई, कई कई महीने ठीक ही नहीं होती थी। अब आपके पास कॉल आ जाती है उसी मिनट, जब भी आप ओटीपी लेते हो कि पोर्ट करवाना है। ओके, तो सेवाएं बेहतर हुई है, इससे रोज़गार में वृद्धि हुई है, देश का आर्थिक विकास तेजी से हुआ है, औद्योगिक विकास हुआ है। ओके, और इसके साथ साथ अगर हम कृषि के विकास की बात करें, कृषि के ऊपर बड़ा अच्छा सकारात्मक प्रभाव पड़ा है, कृषि का विकास हुआ है, जो हमारा लिविंग स्टैंडर्ड है वो बेटर हुआ है, निर्धनता में कमी आई है, देश की औसत आय में बढ़ोतरी हुई है। तो ये लाभ हैं। कमियों की अगर बात करें, कुछ कमियां बताएं। कमियां जैसे श्रमिकों के लिए नुकसानदायक है। ओके, छोटे जो व्यापारी हैं, छोटे जो उद्योगपति है, उसके कारण वो कम्पीट नहीं कर पाए, उनको नुकसान हुआ है। तो कुछ हम एक या दो कमियां बता सकते हैं, बाकी इससे बेनिफिट हुए हैं। तो ये रहेंगे आपका टेंथ क्वेश्चन। उसके बाद डी जो आपका सेक्शन दिया गया, यहाँ पे आपको टू, दो आपको केस स्टडी के लिए पैसेज दिए जाएंगे, ये आपके एनसीईआरटी बुक में से रहेंगे। एक आपका रहेगा हिस्ट्री में से और सेकंड आपका जियो में से। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ दिए गए इस टाइप से क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन वन मार्क का रहेगा, सेकंड क्वेश्चन आपका टू मार्क का रहेगा, ये वन मार्कर है, ये टू मार्कर है और ये वन मार्कर है। तो इसमें काउंसिल चुनाव के बहिष्कार में जस्टिस पार्टी की भूमिका क्या थी, तो आप रीड करोगे आसानी से पता चल जाएगा कि काउंसिल चुनाव जो हुए थे, परिषद परिषद के जो चुनाव हुए थे, तो पूरे देश में इनका बॉयकॉट किया गया था, केवल मद्रास को छोड़ करके। मद्रास में जस्टिस पार्टी उसने बॉयकॉट नहीं किया था क्योंकि ये नॉन ब्राह्मण पार्टी थी और इनको लग रहा था कि हमें वैसे तो मौका मिल नहीं रहा, लेकिन इस बार जीतने का मौका, इसलिए इन्होंने बॉयकॉट नहीं किया था। उसके बाद असहयोग आंदोलन के आर्थिक मोर्चे पर परिणाम कैसे नाटकीय थे, कि आर्थिक मोर्चे पर परिणाम काफ़ी नाटकीय थे, जिसकी उम्मीद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भी नहीं की थी। जो विदेशी सामानों का आयात था, वस्त्रों के आयात की बात करें, वो घट करके आधा रह गया था और बाकी प्रोडक्ट थे वो आने बंद हो गए थे। और देश की अगर बात करें तो देश जो स्वदेशी प्रोडक्ट थे उनकी डिमांड बढ़ गई थी। उसके बाद सेम क्वेश्चन रहेगा इलेवन पॉइंट थ्री जो दिया गया कि बहिष्कार आंदोलन के विदेशी वस्त्र व्यापार पर पड़े प्रभावों की व्याख्या कीजिए। तो ये सेम ही है यहाँ पर कि विदेशी व्यापार पर जो विदेशी वस्त्र का व्यापार था उसके ऊपर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा था, व्यापार घट करके आधा रह गया था, पहले 102 करोड़ के आसपास का था जो घट करके इक्यावन करोड़ के आसपास का रह गया था। ओके, तो बस इतना ही बताना है, ज़्यादा लंबा नहीं खींचना हमें। उसके बाद नेक्स्ट जो रहेगा ट्वेल्थ, ये भी आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, ये आपका जियो में से है, जियो का जो लास्ट चैप्टर है life lines of national economy, वहाँ से लिया गया। तो यहाँ से हमारे तीन क्वेश्चन दिए गए। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या होता है, दो देशों, दो या दो से अधिक देशों के मध्य होने वाले व्यापार को हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं। Okay, the trade between two और more than two countries is known as a international trade. उसके बाद है what is meant by favourable और अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। जो favourable and unfavourable balance of trade की अगर बात करें, अनुकूल या प्रतिकूल की, कि अगर हमारा इंपोर्ट ज़्यादा हो, ओके, और एक्सपोर्ट कम हो तो इसे बोलेंगे अनफेवरेबल, यानी कि हम आयात करें हैं एक हज़ार करोड़ का, हम बाहर से मंगवा रहे हैं, और एक्सपोर्ट निर्यात करें पाँच सौ करोड़ का, तो घाटा है ना, तो ये अनफेवरेबल है, प्रतिकूल है। ये अनुकूल होगा अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा हो, निर्यात ज़्यादा और आयात कम हो, तो उसको हम अनुकूल बोलेंगे। ठीक, यानी कि आयात कम होना चाहिए, निर्यात ज़्यादा होना चाहिए, अनुकूल है। अगर आयात ज़्यादा है और निर्यात भेज कम रहे हैं तो हमारे लिए प्रतिकूल रहेगा। उसके बाद भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में किन किन वस्तुओं का आयात निर्यात करता है, ये आपको पैसेज में मिल जाएगा। वैसे किन किन वस्तुओं का हम निर्यात करते हैं, निर्यात करते हैं किस में अच्छे हैं हम चाय का निर्यात करें, जूट से बने प्रोडक्ट का निर्यात करें, कृषि उत्पादों का हम निर्यात करें, इसके अलावा जैसे हम बात करें ज्वेलरी का हम एक्सपोर्ट करें, इसके अलावा जो पेट्रोलियम के प्रोडक्ट होते हैं, पेट्रोलियम का नहीं, पेट्रोलियम से बने जो प्रोडक्ट होते हैं उनका हम निर्यात करें। आयात किन किन की चीज़ों का करें, डायमंड्स का करें, पेट्रोलियम का करें, ओके, और इसके अलावा हम मेडिकल इक्विपमेंट है इनका करें, मशीनों का करें, इंजीनियरिंग के सामान करें, मोबाइल का करें। तो मोटे मोटे तौर पे चार पाँच चार पाँच प्रोडक्ट लिख दोगे, थोड़ा सा सोच के चलेगा, दौड़ेगा। वैसे आपको इस पैसेज में भी मिल जाएगा जो एक्सट्रैक्ट के स्टडी के लिए हमें दिया गया। उसके बाद लास्ट जो हमारा पार्ट रहेगा ई पार्ट रहेगा। ई पार्ट में देखिए मैप वर्क का है, यहाँ पे 13.1 है, भारत के दिए गए राजनीतिक मानचित्र यानी कि पॉलिटिकल मैप के ऊपर ए प्लेस दिया होगा, उसको हमें आइडेंटिफाई करना। तो मैंने यहाँ पे मैप नहीं दिया है। जैसे a place in UP associated with non cooperation movement, Uttar Pradesh का वह स्थान जो असहयोग आंदोलन से जुड़ा है, तो यहाँ पे दिया है ए पॉइंट और उसको मार्क करके दिया होगा। जैसे कौन सा स्थान था, तो यहाँ पे तो हमारा एक ही था चोरी चोरा, तो वो दिया तो हमें पहचान पता चलना चाहिए कि अच्छा ये चोरी चोरा है, तो हमें हिंट से पहचान में आनी चाहिए या फिर उसको देख करके पहचानना है। तो वो चोरी चोरा है तो उसके आगे हमें लिख देना कि चोरी चोरा। उसके बाद 13.2 ये आपका जियो में से रहेगा कि भारत के पॉलिटिकल मैप के ऊपर हमें दिखाना है। जैसे फर्स्ट जो रहेगा उसमें आपके पास इंटरनल चॉइसेस रहेगी। जैसे यहाँ पे दिया गया नरोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट, अगर ये दिल्ली है तो दिल्ली से थोड़ा सा यूपी की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे अपना नरोरा मिल जाएगा। पुणे सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, यहाँ पे मान लीजिए मुंबई है तो मुंबई से थोड़ा सा नीचे की तरफ पुणे मिल जाएगा। क्लियर। जैसे अगर हम बात करें कि ये हमारा मुंबई है, तो मुंबई से थोड़ा सा इस साइड में यहाँ पे आपका पुणे मिल जाएगा। उसके बाद हल्दिया पोर्ट है, उसको दिखाना है कोलकाता, उससे थोड़ा सा नीचे की तरफ। तो इस टाइप से आपको तैयारी करनी है, जो कुछ भी चाहिए, जितना भी कंटेंट चाहिए, टोटल कंटेंट मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ और 40 में से 40 आने चाहिए। अगर 39 भी आते हैं ना, मतलब आपकी तरफ से कमी रह जाएगी फिर तो। यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि आपके मैप वर्क की। मैप वर्क का वीडियो है वो हिंदी मीडियम के लिए अलग से आ चुका है, इंग्लिश मीडियम के लिए अलग से आ चुका है। सारा कंटेंट कहाँ मिलेगा, प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर Class 10 Social Science का जीनियस बैच है, वहाँ से सर्च कर लीजिए। और Sample Question Paper कहाँ से मिलेंगे, वो सारे के सारे आपको मिलेंगे। Blueprint and sample question paper की एक अलग से प्लेलिस्ट है वहाँ पर। ओके, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.